खुदिराम बोस जुब्बा सहनी और पंडित सहदेव जाके इर्बीर भुमिका गोर लगेजिये आज चोथे चरण का मतदान चल रहा है आप सभी जनता जनार्दन के आशिरवाद से बीजेपी और एंडिये के पक्ष में आंधी चल रही है आंधी यहां बिहार में भी जंगल राजवाली पार्टी चारों खाने चित्त होने जा रही है और मैं हिंदुस्तान में जहां जहां गया बिहार में जहां जहां गया एक की आवाज आ रही है एक की स्वर सुनाई दे रहा है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार भाई और बहनों यह देश का चुनाव है यह हिंदुस्तान का भविश्यत ताय करने का चुनाव है यह चुनाव देश का नेत्रुत्व चुनने का चुनाव है कौन है जिसके हाथों में हम यह देश की बागडोर दें इसका निरने करने का चुनाव है देश, कॉंग्रेस वाली कमजोर, डरपोक और अस्थीर सरकार बिल्कुल नहीं चाहता आप अपने महले में भी दीला डाला पुलीस वाला पसंद करते हैं क्या टीचर भी मजबूत चाहिए क्या जबाब दीजे ना टीचर भी तो मजबूत चाहिए ना महले में पुलीस वाला भी मजबूत चाहिए ना तो पिर देश को प्रधान मंत्री मजबूत होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए डरपोग प्रधान मंत्री देश चला सकता है क्या आप कलपना कर सकते हैं ये लोग इतने डरे हुए है इतने डरे हुए है इनको रात में सपने में भी पाकिस्तान का परमानु बम दिखाई देता है अब ऐसी पार्टी यहां ऐसे नेता जिनको रात में भी सोते सोते पाकिस्तान का परमानु बम दिखाई दे क्या इनको देश दे सकते हैं क्या ऐसे लोगों को देश दे सकते हैं क्या ये कॉंग्रेस के नेताओं के इंडी गर्बन के नेताओं के कैसे कैसे बयान आ रहे हैं कहते हैं कि पाकिस्तान ने छूडिया नहीं पहनी है अरे पहना देंगे अब उनको आटा भी चाहिए उनके पास बिजली भी नहीं है अब हमें मालूम नहीं है कि उनके पास चूडिया भी नहीं है कोई मुंबई हमले में पाकिस्तान को क्लिंचिट दे रहा है कोई सर्जिकल और एर्स्टाइक पर सवाल उठा रहा है ये लेट वाले तो भारत के परमानू हतियारों को ही खत्ब करना चाहते हैं ऐसा लगता है जैसे इंडी गड़बंदन वालों ने भारत के खिला भी किसी से सुपारी ले ली है आप मुझे बताइए ऐसे स्वार्थी लोग क्या रास्त रक्षा के लिए कड़े फैसले ले सकते हैं क्या जरा पुरी ताकत से बताइए कड़े फैसले ले सकते हैं क्या कड़े फैसले ले सकते हैं क्या कड़े फैसले ले सकते हैं क्या ऐसे दल जिनके अंदर कुछ ठिकाना नहीं वो भारत को मजबूर मजबूत बना सकते हैं क्या मजबूत बना सकते हैं क्या वो तो मजबूर बना कर छोड़ेंगे साथियों मोदी पुर्वी भारत के राज्यों को जो हिंदुस्तान का नक्षा देखें और सीधी लाइन बनाएं तो जो पुर्वी भारत है जिसमें हमारा बिहार है, हमारा जारखंड है, हमारा बंगाल है, हमारा उडिसा है यह जो पुर्वी भारत के राज्य है, ऐसे राज्यों को विक्सीद भारत के विकास का ग्रोथ इंजीन मानता है इसलिए मैं विक्सीद बिहार विक्सीद भारत के मंत्र पर काम कर रहा हूँ बिहार में आधुनिक कनेक्टिविटी हो, लोगों का जीवन आसान बनाने का काम हो युवाओं के लिए नए अवसर बनाने हो, कानून व्यवस्ता को बहतर बनाना हो NDA सरकार हर दिशा में काम कर रही है मोदी चारों दिशाओं में एक साथ काम करने का स्वभाव रखता है मुझफर पूर और बिहार के लोगों ने दसकों तक नकसलवाद का जक्म सहा है पहले की सरकारों ने नकसलवाद को पाला, पोशा और उसका आपके खिलाप इस्तेमाल भी किया अपराद हो, नकसलवाद हो, इसकी वज़ा से बिहार में उद्योग दंदे सब चौपट हो गए आपको वो दिन याद है ना, जब शाम होते ही, गर में चिपना पड़ता था बाहर निकलना बंद हो जाता था यह जो फर्स्ट राइम बोटर है ना, वो तो उस समय पैदा भी नहीं हुए होंगे उनको तब पता ही नहीं होगा क्या मुसिबत थी अपने जरा दादा, दादी, पिता, माता को पूछिए जंगल राज की जिन्दगी कितनी भयानक थी, कितनी डरावनी थी आरजेडी के जंगल राज ने बिहार को कई दसत पीशे धकेल दिया था यह NDA की सरकार है, जो बिहार में कानून व्यवस्ता को पट्री पर लाई है अम नक्सलवाद प्रभावी जिले भी तेजी से कम हो रहे हैं जब सांती स्थापित हो रही हैं, तो द्योग भी लोट रहे हैं निवेश भी आ रहा है, और आप जानते हैं, जब निवेश आता है तो रोजगार के भी मौके बढ़ाता है साथियों, कॉंग्रेस और आर्जेडी का इंडी गड़ बंदन भारत को बांटने में ही जुटा है ये समाज को आपस में लड़ा कर अपने वोट बेंके तुष्टी करण में लगा है आप लोग जानते हैं ने, करना टका कॉंग्रेस सरकार ने क्या किया ये समझ ले जाता है करना टका में कॉंग्रेस की सरकार है उन्होंने क्या किया रापों राप, वहाँ जितने भी मुस्लिम जातियां है सबकी सब, हंड्रेट परसेंट, सबके सब मुसल्मानों को एक रात में हुकुम निकाल करके, ओर्डर निकाल करके OBC बना दिया इसके कान क्या हुआ OBC को जो आरक्षन मिला था उसमें उन्होंने डाका डाला OBC जो है पहले वाले उनके पाद कुछ बचा ही नहीं अब मुझे बताईए क्या ये मोडेल हम बिहार में लागू होने देंगे क्या आपका आरक्षन पर कोई डाका डाले आपको मंजूर है क्या आपका आरक्षन कोई लूट ले आपको मंजूर है क्या और यहाँ बिहार में जो चारा वाले है उन्होंने और भी खतरनाक बात कही है वो तो कहते हैं कि दलीत, महादलीत, पिछडे, अती पिछडे, आदिवासी इन लोगों को जो आरक्षण मिलता है, वो उनसे लेकर के पूरा का पूरा वो मुसल्मानों को देना चाहते हैं साथियों, ये देश ऐसी कोई भी हरकत नहीं चला लेगा और जो ये दलीत, पिडीत, आदिवासी, वंचीत, हो भी सी इन का आरक्षण लोटना चाहते हैं न वो जरा लिख लो, ये मोदी है जान की बाजी लगा दूँगा लेकिन आपको न सम्विधान को हाट लगाने दूँगा न धर्म के आधार पर आरक्षण करने दूँगा और नहीं SC, ST, OBC का आरक्षण चिनने दूँगा और इसलिए मोदी किसी को धर्म के आधार पर आरक्षण नहीं देने देगा और ये मोदी की गारंटी है साथियों हमारी प्रतिबद्दता बिहार के युवाओं के सपनों को पूरा करना है यहां नितिश जी के नेत्रुतों में लाको सरकारी नोक्रियां बिहार सरकार ने दी है NDA सरकार ने दी है केंदर सरकार ने भी रोजगार मेलों के जरिये लाखों भरतियों की योजना को और हमने तो इतने सुधार किये पहले नोक्रि भरति में दो-दो साल तो कागजी काम चलता था मैंने इसको कम करकर के एक साल में दस लाख लोगों की भरती करने की ताकत पढ़ा कर दिये हैं बिहार में आठ नए मेडिकल कॉलेज स्विक्रूत हुए है बिहार में दस जार से जादा आईश्मान आरोग्य मंदीर बने है बिहार में चार सो से जादा जनव सदी केंद्र खुले है राज के गावों में साथ हजार से जादा कॉमन सर्विस सेंटर खोले गए है मुझे बताईए सारा इतना हो रहा है इसमें कौन काम कर रहा है नवजवान को रोजगार मिले भी ना एक काम होता होगा क्या आज देश में लाखो Common Service Center गाउं गाउं चल रहे हैं ये मेरे नवजवान नहीं चला रहे हैं तो कौन चला रहा है रोजगार नहीं होता तो कैसे चलता भाई और बहनों यहां बड़ी संख्या में हमारी माताएं बहने आई है आप ज़रा याद कीजिए दस साल पहले मंगाई की सिती क्या थी तब एक ही गाना चलता था और बिहार में तो बहुत चलता था मंगाई डायन खाए जात है मंगाई डायन खात जात है तब महिने की 20 हजार की आमदनी पर कॉंग्रेस सरकार आके कहती थी कि टैक्स दो आज मोदी ने ऐसा सुधार किया है कि 50-60 अजार रुपय की आये तक आपको एक नया पैसा भी टैक्स नहीं देना होगा अब ये बचत हुई के नहीं हुई तब गरीब तो फोन भी नहीं रख सकता था फोन करना भी महंगा था आज तो हर किसी के पास यहां जितने लोग बैटें न अस्षी पर्थन लोगों के हाथ में मुबाईल होगा और बिल भी बहुत कम आता हैं शाथियों के अधियों के अ कॉंग्रेस सरकार में गरीब परिवार की बहनों के लिए तो रसोई चलाना और भी मुश्किल था तब मोदी नहीं था तो आपको मुप्त अनाट और मुप्त इलाज भी नहीं मिलता था मुप्त राशन की योजनाने गरीबों के दस लाग करोड रुपिये जादा बचाए हैं वरना ये पैसे उनको अनाच खरिजने में जाते हैं दस लाग करोड रुपिये इस देश के लोगों के जेब में बचे हैं हमने जो मुप्त योजनाय तलाई हैं उस मुप्त इलाज के आयुश्मान योजनाने गरीबों के सवा लाग करोड से जादा बीमारी के समय होने वाले खर्चे मोधी करना है इसलिए आपके पैसे बच गए जनसरी केंद्रों में 80% डिसकाउंट से दवाई बेचते हैं 100 रुपिये की दवाई 20 रुपिया 15 रुपिया 8 रुपिया ऐसे मिलती है यह सस्ती दवाई के कारां आज देश वास्चियों के करीब दवाई में जो खर्चा होता था उसमें 30,000 रुपिया कम होकर के 30,000 रुपिया की बचत हुई है साथ क्यों हर परिवार की बचत बढाने वाली एक और गारंटी मोदी ने दिये है अब बिहार के हर परिवार में जितने भी भुजूर्ग है जिनकी उमर 70 साल से उपर है 70 साल से उपर जो भी है आपके गर में कुछ न कुछ तो दवाई लगती ही लगती है 1000-2000 रुपिया की दवाई तो लगी जाती है और जो बेटा मेहनत करता है बेटी मेहनत करती है उसी को खर्चा भोगरना पड़ता है वो अपने बच्चों के लिए खर्च नहीं कर पाता है बुजूर्ग माबाप के लिए करना होता है अब मैं आपको कहता हूँ आपको वो खर्चा नहीं करना पड़ेगा दिल्ली में आपका बेटा बैठा है वो खर्चा मोधी करेगा पांच लाख रुपिया तक सत्तर साल से उपर के लोगों का इलाज का खर्चा मोधी करेगा मैं बिहार के सारे युवाओं को कहूंगा अब ये चिंता छोड़ दीजिए कि भुजूर्ग माई बाबू के इलाज के लिए पैसे कहां से आएंगे अब उनका मुफ्त इलाज होगा और इसका इंतजाम अपने तीसरे कारल में तीसरी बार जब मैं सरकार बनाऊंगा मोधी खोदी इस काम को करेगा साथियो कॉंग्रेस के समय में ये बल्ब आता ना लट्टू एक LED बल्ब चार सो रुपिय माता था मोधी ने इसकी कीमत गटा कर 40-50 रुपिय कर दी घर घर में सस्ता LED बल्ब पहुचा कर भी सरकार ने गरीब और मध्यमवर की बिजली बिल में 20,000 करोड रुपिय बचाएं हैं साथियो मोधी ने आपका डबल मुनाफा करने वाली भी एक और योजना बनाई हैं डबल मुनाफा इस योजना से आपकी बिजली का बिल हो जाएगा जीरो बिजली का बिल जरा बोलो ना बिजली का बिल जीरो इतना ही नहीं आप गर में बिजली पैदा करके आप हीरो बन जाएंगे इस योजना का नाम है PM सूर्यगर मुप्त बिजली योजना और उसका रजिस्ट्रेशन चालूए है सरकार ये योजना लॉंच कर दिये आपको भी मैं कहूंगा ओनलाइन जाकर के आप एपलाई कर दीजिए इसके तहर छत पर सोलर पैनल लगाने के लिए सरकार आपको 75,000 रुपया देगी 75,000 रुपया जितनी बिजली चाहिए मुप्त उफ्योग करो बाकी बिजली सरकार को बेज दो यानि आप गर का बिजली का बिल जीरो उपर से बिजली बेज करके कमाई ये योजना मोदिल आया है भाई और बेनों किसानों का ही एंडिये की प्रात्विक्ता है बिहार के लाखों किसानों को पी एम किसान सम्मान दिती के 22,000 करोड रुपय मिले है 22,000 करोड आंकड़ा छोटा नहीं है जी उसकी जेब में 22,000 करोड रुपया गया है बिहार के गाउं में 22,000 करोड रुपय जाता है न तो बिहार की एकोनमी दोड़ने लगती है इससे यहां लीची, आम और दूसरी फसल उगाने वाले किसानों को बहुत फाइदा हुआ है ये हमारी सरकार है जिसने मुझपरपूर की लीची को जी आई टेग दिया है अब बीजेपी ने एक और बड़ी गोशना की है आने वाले पांच साल में हम फल सब्जियों के लिए विसेज स्टोरेज क्लस्टर बनाने वाले है यही नहीं आने वाले पांच साल में फूर्ट प्रोसिंग के लिए भी हम तेजी से काम करेंगे साथियों हमारी सरकार की प्रात्विक्ता मचली पालन से जुड़े भाई बेहन भी है इने मच्च संपदा योजना से हजारो करोड रुप्य की मदद दी गई है यह हमारी ही सरकार है जिसने किसान क्रेडिट कार से मच्चवारों को भी जोड़ा है और देश में पहली बार मच्चवारों के लिए अलग मंत्राले बनाया 75 साल हुआ किसे ने नहीं बनाया मोदी ने बनाया मच्चवारों के लिए अलग मंत्राले अलग बजेट अलग योजना सिर्पर्जरब मच्चवारों के लिए साथियों बिहार में रेल रोड एरपोर्ट जितने भी काम यहां चल रहे हैं वो तेजी से पूरे हो बिहार विख्सित होने के रास्ते पर तेजी से चले इसके लिए मुझफरपूर से हमारे साथी राजबुषन चोदरी निशाद जी और वैशाली से विणाद देवी जी को भारी वोटों से विज़ेई बनाना है और जब आप इनको वोट देंगे ना तो वोट सीदा सीदा मोदी के खाते में जाएगा तो आप जादा से जादा वोट करवाएंगे पोलिंग बुच जितेंगे अज़ा मेरा एक काम करेगा है गर गर जाईएगा और कहिएगा कि हमारे मोदी जी आए थे और मोदी जी ने परिवार के सब को जैस्री राम कहा है मेरा जैस्री राम पहुंचा दोगे हर परिवार में पहुंचा दोगे बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद प्रेवार जाईएगा ठाम प्रेवाद मेरा मुंचा रओेख़ मेरा म उिachtet झाल झाल